नमस्कार, राज्यसभा टेलीविजन के कार्यक्रम Media Manthan में आपका स्वागत है। मैं हूं Urmilesh. Media Manthan के आज के एपिसोड में हम बात करेंगे पठानकोट आतंकी हमले का मीडिया कवरेज। हम कोशिश करेंगे कि भारत और पाकिस्तान दोनों के मीडिया में किस तरह कवर किया गया इस पूरे प्रसंग को। हमारे साथ इस विषय पर बातचीत करने के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं तीन खास मेहमान और हमारे साथ पाकिस्तान से भी जुड़ेंगे वहाँ के वरिष्ठ पत्रकार लेखक इम्तिआज़ गुल साहब हमारे साथ हैं इस वक्त, मनोज जोशी वरिष्ठ पत्रकार स्ट्रेटेजिक अफेयर्स के जानकार हमारे साथ हैं, प्रभु चावला वरिष्ठ संपादक न्यू इंडियन एक्सप्रेस के संपादकीय निदेशक, और साथ में हैं कर्नल वीएन थापर। वीएन थापर साहब रक्षा विशेषज्ञ हैं। शुरुआत मनोज हम आपसे करते हैं। जिस तरह का हमारे प्रेस में, खासकर टेलीविज़न में, हमारे वेबसाइट्स पे, हमारे प्रिंट मीडिया में इस बार का जो कवरेज हुआ है इस आतंकी हमले का, क्योंकि आतंकी हमला भारत के लिए कोई अनजाना नहीं है, हम कई दशक से झेल रहे हैं। आपको कवरेज में अगर क्वालिटी के हिसाब से देखा जाए, अगर अगर अप्रोच के हिसाब से देखा जाए, क्या फ़र्क नज़र आया? कोई फ़र्क है क्या इस बार के, या पहले जैसा ही है?
देखिए, ऐसा है कि जहाँ तक कि प्रिंट मीडिया का सवाल है, और मैं प्रिंट मीडिया से जुड़ा हूँ, तो मैं ये कह सकता हूँ कि प्रिंट मीडिया की कवरेज, उसमें जो गहराई है वो कई गुने आगे है। जहाँ तक कि टीवी का सवाल है, अब अक्सर जो निजी टीवी चैनल होते हैं वो अक्सर जो है वहाँ ख़बर नहीं दिखाई जाती है, वहाँ व्यूज़ दिखाए जाते हैं। और जो व्यूज़ दिखाए जाते हैं वहाँ पे आजकल एक ये अजीब माहौल हो गया है। वहाँ पे क्या करते हैं कि वहाँ एक दो पार्टी के स्पोक्समैन वहाँ रख देते हैं, एक कांग्रेस का होगा, एक बीजेपी का होगा, वो आपस में लड़ते हैं। अच्छा, बाकी लोग जो हैं कुछ वहाँ फौजी रख देते हैं जो कि फौजी जैसे दिखें, मतलब बड़ी बड़ी उनकी मूछें होंगी या एक कोई किस्म की टोपी पहने होंगे,
हर सेंटेंस के बाद आंखें लाल करेंगे।
आंखें, हाँ, तो ये जो है पूरा जो है एक ड्रामा बना दिया जाता है। तो मैं नहीं समझता हूँ कि उसमें कोई खास लाभ होता है, उसमें कुछ आदमी कुछ सीख सकता है। प्रिंट मीडिया ज़रूर, मैं कहता हूँ मेहनत उन्होंने की है, वहाँ पर जाके कवरेज की है। हालांकि इस हादसे में बड़ी बहुत पेचीले मामले हैं जो कि अभी भी जो है सामने नहीं आए हैं।
एक पहलू और सामने उभर कर आया बातचीत के दौरान भी और मीडिया में भी आया कि भाई standard system of media briefing जो आमतौर पे इस तरह के बड़े जो हादसे हैं, बड़े आतंकी जो हमले हैं या घुसपैठ के मामले हैं, बहुत सारे ऑपरेशंस हैं, Kashmir में हो चाहे दूसरे जगहों पर हो, आ, उनके बाद एक हमारे सामने आती रही है। ऐसा सिस्टम एक आता रहा है कि एक रेगुलर मीडिया ब्रीफिंग हो और उसमें उच्चाधिकारी केवल ना बैठें बल्कि वो विशेषज्ञ भी हों उस पूरे पहलू के। क्या इस बार थोड़ी कमी खली ऐसा मीडिया में आया है? मैं पहली चीज़ तो आपकी राय जानना चाहता हूँ, क्या वाकई इसकी कमी खली? और दूसरी बात कि अगर कमी खली तो क्या मीडिया की रिपोर्टिंग पर भी इसका असर पड़ा?
देखिए, ऐसा है, अगर आपने देखा होगा, अब तो ये बिल्कुल हाल ही के इवेंट्स हुए हैं, हादसे हुए हैं। हर दिन हमको एक नए ब्रीफिंग के नए पहलू नज़र आए। पहले हमने देखा कि डिफेंस सेक्रेटरी ने होम सेक्रेटरी और एयरफोर्स के डायरेक्टर ऑपरेशंस ने ब्रीफिंग की। उसके बाद जो है हमने देखा कि वहाँ पे ये आपके पठानकोट बेस में ब्रीफिंग हुई, जो कि बेस कमांडर और एनएसजी के कमांडर उन्होंने ब्रीफिंग की। फिर हमने देखा कि रक्षा मंत्री वहाँ पहुँचे, दोनों एयर चीफ और आर्मी चीफ के साथ पहुँचे, उन्होंने वहाँ एक ब्रीफिंग की। फिर जो है कल जो है वेस्टर्न आर्मी कमांडर ने ब्रीफिंग की।
तो इसका असर मीडिया की रिपोर्टिंग पर या मीडिया के व्यापक, अगर देखा जाए व्यापक शब्दों में, उसकी कवरेज पर या आ, उसकी विश्लेषण पर क्या फ़र्क पड़ा?
तो देखिए, फ़र्क उसमें यही पड़ा कि हम मीडिया को ये नहीं मालूम था कि जो फैक्ट्स वहाँ पे हैं, क्या क्या हुआ है, क्या क्या इस समय सरकार आ, हमारे साथ शेयर कर सकती है, क्या हमको दे सकती है, हमारे साथ जो खबर हमको दे सकती है, एक्यूरेट खबर, ऑथेंटिक खबर हमको तो वो वो चीज़ चाहिए ना।
जी।
बम्बई के हाथ मुंबई के हादसे के बाद लोगों ने कहा कि मीडिया ज़रा ज़्यादा ही इंट्रूसिव हो गया था, तो मीडिया को थोड़ा दूर रखा और सही किया, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, पर अगर मीडिया को दूर रखा तो मीडिया को कोई ऐसा सिस्टम होना चाहिए था कहीं, चाहे दिल्ली में हो या पठानकोट में हो, जहाँ की कोई जो है रिस्पॉन्सिबल अधिकारी जो है वो मीडिया को ब्रीफ करे।
जी। लेकिन लेकिन मनोज, मैं समझता हूँ कि मीडिया की भी इस बात तारीफ़ करनी पड़ेगी इस बार, खासकर टेलीविज़न चैनलों की। जिस तरह मुंबई हमले के बाद वहाँ पर सैकड़ों की संख्या में कैमरामैन पहुँच गए और लगा कि सारे सब छा जाएँगे, जहाँ पर घटना हो रही थी, जहाँ आतंकी हमला हुआ था, उसके बिल्कुल 100-200 मीटर की दूरी पर लगातार वहाँ पर भीड़ लगा हुआ था, मजमा लगा हुआ था। तो वो ट्रेंड कम से कम हमारे ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन ने, एडिटर्स एसोसिएशन जो टेलीविज़न के हैं, उन्होंने रोका। ये अच्छी बात है। हमारे साथ पाकिस्तान के वरिष्ठ पत्रकार और लेखक इम्तियाज़ गुल साहब जुड़े हुए हैं। इम्तियाज़ गुल साहब, हम आपसे जानना चाहेंगे, भारत के प्रेस में, खासकर प्रिंट मीडिया में कुछ रिपोर्ट्स आई हैं, उसमें कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के मीडिया ने और उर्दू प्रेस ने भी पाकिस्तान के, जिसके बारे में आमतौर पे माना जाता है कि वो वहाँ के अंग्रेजी प्रेस के मुकाबले ज़्यादा कंजर्वेटिव है, उसने भी इस बार के आतंकी हमले की रिपोर्टिंग में काफ़ी वो बैलेंस रहा है और कहीं से भी एक एक्सट्रीमिस्ट वॉइस जो कई बार उर्दू प्रेस में वहाँ के उभरती थी उस तरह की नहीं रही है। भारत और पाकिस्तान के रिश्तों की जो ज़रूरत है बेहतरी की, वो कहीं ना कहीं उसमें दिखाई पड़ी। आपका क्या कहना है? और आप पाकिस्तान के मीडिया को चूंकि वहाँ से देख रहे हैं अपनी आंखों से, आप हमें बताएं।
देखिए, शुक्रिया। सबसे पहली बात तो ये कि जब से ये ट्वेंटी फोर सेवन टेलीविज़न आया है, इसने जर्नलिज्म के बेसिक नॉर्म्स को मलियामेट कर दिया है। हमने काफ़ी अरसे तक प्रिंट मीडिया के साथ काम किया, इंटरनेशनल न्यूज़ एजेंसी के साथ काम किया, उसमें हमें बड़ी सख्त एहतियात करनी पड़ती थी। एक एक शब्द चुन चुन के लिखना पड़ता था ताकि उसकी गिरफ्त ना हो सके। लेकिन आजकल जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, ख़ासतौर पर टेलीविज़न, इसमें तो तमाम आज़ादियों से ये लगता है कि ये अलग होके और जो जिस रिपोर्टर्स के मुंह में आता है वो कह देते हैं और हर चीज़ को सेंसेशनलाइज करने की कोशिश की जाती है। दूसरी तरफ जो आपने बात की कि इस दफ़ा एहतियात की गई, हमें भी ये ऐसा लगा कि इस मरतबा भारतीय प्रेस में और ख़ासतौर पर टेलीविज़न में उस तरह का हाइप नज़र नहीं आया, वो सेंसेशनलिज्म नज़र नहीं आया। पहले एक दो दिन था पठानकोट का जब हो रहा था इंसिडेंट, लेकिन जनरली पाकिस्तान में भी यहाँ से जिसको कहते हैं रिस्ट्रेंट या एहतियात का दिखाई गई। तो मेरा अपना ख्याल ये है, मेरी थियरी ये है कि अगर तो दो सरकारें आपस में तय कर लें कि उन्होंने मीडिया को ऐसा कोई बहाना, ऐसा प्रीटेक्स्ट हाथ नहीं देना जिसकी वजह से पूरी कवरेज, रिपोर्टिंग सेंसेशनलाइज हो सके, तो मेरा ख्याल है काफ़ी उसमें बचत हो जाती है। अब चूँकि Narendra Modi साहब यहाँ पे आए थे, आपके Nawaz Sharif साहब से मिले, और उसके बाद जो एक माहौल बना था उससे ये यही उम्मीद हो चली थी कि शायद सरकार के लेवल पे वो जो एक, एक दूसरे के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा होता है वो कम हो जाएगा। और मेरा ख्याल है कि उसका ताज़ा तरीन सबूत यही हमें मिला कि पठानकोट इंसिडेंट हुआ और उसमें वो दुश्मनी, वो जहर आलूद जहरीला प्रोपेगेंडा या रिपोर्टिंग सुनने में नहीं आई जिस तरह के हमने देखा था जब मुंबई के वक्त हुआ था या कुछ और मौकों पे भी।
जी।
तो मेरा ख्याल है कि बुनियादी बात यह कि अगर दो सरकारें एक दफ़ा तय कर जी
तो इसका इसका मतलब इस, इसका मतलब माफ कीजिएगा हस्तक्षेप करने के लिए, इसका मतलब कहीं ना कहीं आप ये मानते हैं कि जो पॉलिटिकल इनिशिएटिव टॉप लेवल से लिया गया उसका असर दोनों देशों के मीडिया पर भी पड़ा और पाकिस्तान के मीडिया में भी अगर एक संतुलन, एक बैलेंस दिख रहा है आपको इस बार, तो उसकी जो वजह है वो प्रमुख रूप से पॉलिटिकल इनिशिएटिव है दोनों देशों के बीच।
जी बिला, इसमें कोई शक नहीं है। इसका सबसे बड़ा कारण यही है कि पॉलिटिकल लेवल पे अगर एक दफ़ा कोई एग्रीमेंट हो जाता है और स्थिति को टेंशन से बचाने का अहद कर लिया जाता है, तो मेरा ख्याल है कि दोनों सरकारें फिर काफ़ी हद तक उसमें अपना किरदार अदा कर सकती हैं।
जी।
इसमें मुझे कोई शक नहीं है। नैरेटिव बनता है टॉप से, चाहे वो डायरेक्ट बने या लीक, मीडिया लीक्स के जरिए बने, अगर तो दोनों सरकारें रिस्ट्रेन कर लें खुद को तो मेरा ख्याल है कि उसका बराह रास्त डायरेक्ट असर मीडिया की कवरेज पे भी पड़ता है।
इम्तियाज़ गुल साहब, हम आपसे गुजारिश करेंगे आप हमारे साथ बने रहें अगर संभव हो तो। आ, लेकिन प्रभु चावला, जो इम्तियाज़ गुल साहब कह रहे हैं, इसके पहले मनोज ने कहा, हम आपसे ये समझना चाहते हैं कि लेकिन एक अप्रोच के स्तर पर मीडिया का क्या आपको इस बार थोड़ा पहले के मुकाबले ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आया या या वो बहुत ज़्यादा उसमें उग्रता नहीं थी, उसमें दोनों तरफ से, Pakistan और हिंदुस्तान की तरफ से, और कोशिश की गई, जैसे इस बार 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 ये कहा गया खासकर प्रिंट में कि सब बातचीत नहीं रुकनी चाहिए, ज़्यादातर अखबारों ने कहा। अगर देखा जाए दिल्ली के अखबारों के हिसाब से वो लगातार इस बात को सामने रखते गए कि भाई जो भी हुआ है बहुत बुरा है, हम इसको कतई बर्दाश्त नहीं करना चाहते, लेकिन इससे संवाद का सिलसिला नहीं रुकना चाहिए। ये मीडिया की एक आवाज़ थोड़ी अलग ढंग की आई इस बार।
नहीं, आप मीडिया कवरेज और व्यूज़ क्या होना चाहिए दोनों को जोड़िए मत। सवाल ये कि आप जो पहला इशू है कि इस बार मीडिया कवरेज पहले से रिस्पॉन्सिबल रहा कि नहीं रहा, ये बात समझ में आती है कि काफ़ी रिस्पॉन्सिबल कवरेज हुआ। उसके लिए मैं मीडिया को क्रेडिट बिल्कुल नहीं दूंगा कि मीडिया के अगर आप टेलीविज़न कवरेज देखें उसके अंदर अभी भी सेंसेशनलिज्म था। कुछ लोगों ने जाकर के बेचारे बेचारे औरतें बैठी हैं रो रही हैं, उसके मुंह में जाके माइक को सेट दिया कि आप कैसा सोच रही हैं, अभी वहाँ लाश पड़ी है सामने, उसके ऊपर अपना उनकी पत्नी का भाषण करवा रहे हैं। मतलब कोई सेंसिटिविटी कहीं कहीं लोग दिखाते ही नहीं है उसके अंदर, क्योंकि उनको अपनी अपने फेम चाहिए, वो चाहिए। मेरे को लगता है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में इसलिए कमी रह गई क्योंकि लीकेज नहीं हुआ।
हम्म, हम्म।
उसकी वीकनेस भी है, उससे स्ट्रॉन्ग पॉइंट भी है। क्योंकि इस बार जो पहले से लीकेज हो जाता कि एक Army का ऑफिसर या कोई इनसाइडर ब्रीफ कर देता किसी जर्नलिस्ट को, वो घुस जाते थे, खबर दे देते थे और अलग अलग व्यू आ जाते थे। इस बार मेरे को लगता है कि काफ़ी रिस्ट्रेंट रखा गया सरकार की तरफ से। हालांकि गलत ब्रीफिंग हुई, स्ट्रक्चर्ड ब्रीफिंग नहीं थी, कोई ऑर्गेनाइज ब्रीफिंग नहीं थी, परंतु लीकेज नहीं हुई। उसके बावजूद इसलिए वहाँ पर रिस्पॉन्सिबल कवरेज हुई। और जो आप कह रहे हैं कि लोग कह रहे हैं कि डायलॉग होना चाहिए, डायलॉग इंग्लिश मीडिया तो हमेशा डायलॉग के फेवर में रहा है। अगर दिल्ली के अंदर एटम बम भी पड़ जाए तो इंग्लिश मीडिया कहेगा फिर भी होना चाहिए। तो ये एक व्यूज़ है कुछ किस्म के लोगों के, उनके आप चेंज नहीं कर सकते चाहे कुछ भी हो जाए। अगर हमारे जैसे मेरा तो व्यू ये है कि कभी डायलॉग होना नहीं चाहिए किस तरह से Pakistan करा, जब तक आप ISI और मिलिट्री जो चलाती है वहाँ की सरकार को, उनसे उनको बोर्ड पे नहीं लेंगे तब तक डायलॉग किससे करेंगे आप? Nawaz Sharif की तो मेजोरिटी नहीं है वहाँ पॉलिटिकल। तो आप जिन लोगों से बात करते हैं वो तो लाहौर से दिल्ली में आ जाते हैं, दिल्ली से लाहौर चले जाते हैं, उन लोगों के कहने से डायलॉग थोड़ा चलेगा। सवाल ये है कि जिनका स्टेक है ISI, अब वहाँ पर मोदी साहब गए, उन्हें वहाँ जा कर के उनको दी, पर वहाँ की ISI को देखना चाहिए था कि इन लोगों को जाने नहीं दें, कैसे जाने देंगे? तो मेरे को लगता है कि रिस्पॉन्सिबल मीडिया रहा, परंतु टीवी चैनल अभी भी कॉम्पिटिटिव जर्नलिज्म कर रहे हैं और इंग्लिश जर्नलिज्म हमारा कहता है डायलॉग होना चाहिए, परंतु कवरेज पहले के मुकाबले में थोड़ी कंट्रोल थी, थोड़ी राष्ट्र के हित को देख के रखी गई थी।
जी जी। नहीं, आप बिल्कुल आ, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं प्रभु, क्योंकि नहीं प्रभु आप सही कह रहे हैं, क्योंकि प्रिंट का मैंने नाम लिया और अगर टेलीविज़न चैनलों को देखा जाए तो कई ऐसे चैनल थे, खासकर अंग्रेजी के भी चैनल जो जो बाकायदे चला रहे थे अपने पर्दे पर आ, Pakistan आ, मेक Pakistan पे, इसी, इसके अलावा बहुत सारे ऐसे चैनल थे कि is India too soft on Pak, ये लगातार वो अपने स्क्रीन पर चला रहे थे।
नहीं नहीं, इंग्लिश चैनल में कई जगह तो आप एक इंग्लिश चैनल के अंदर तो पाकिस्तान के लोग हिंदुस्तान को गाली दिए जा रहे थे, चार लोग बिठा रखे हैं हिंदुस्तान को गाली देने के लिए।
जी,
ये भी होता है कहीं पाकिस्तान के चैनल में कभी इंडियन जर्नलिस्ट देखे हैं आपने या इंडियन Army के लोग देखे हैं? मैं नहीं देखता, क्या मेरे को नॉलेज में नहीं है, मैं देखता नहीं ज़्यादा चैनल।
भारत एक
हमारे चैनल तो कम्पीट करते हैं कि पाकिस्तानियों को वॉइस हमारे यहाँ कैसे गाली दी जाए।
भारत एक मैच्योर डेमोक्रेसी है और भारत न केवल मैच्योर डेमोक्रेसी है बल्कि दक्षिण एशिया में वो एक ऐसा एक ऐसा ध्रुव है जहां से जनतंत्र और बेहतर रिश्तों की आवाज़ें।
मैच्योर डेमोक्रेसी नहीं है ये, सेंसेशनलिज्म है। मैच्योर डेमोक्रेसी तो हो जब मैच्योर डिस्कशन हो, डिस्कशन तो आपकी पॉइजनस है।
जी, कर्नल थापर, कर्नल थापर, आप कैसे देखते हैं एक Army ऑफिसर के रूप में? और मैं आ, मैं मैं आपके दुख को छेड़ना नहीं चाहता, लेकिन आपने अपने एक बहादुर जाबाज आ, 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 बेटे को जो स्वयं एक सेनाधिकारी थे उनको आपने करगिल वार में खोया है, एक शहीद के पिता भी हैं।
मैं नहीं, ठीक है जी, हाँ। जी जी।
इस नाते मैं समझना चाहता हूं, एक एक्सपर्ट के नाते रक्षा मंत्रालय से जुड़े रहे हैं आप, सेना से जुड़े रहे हैं, कैसे देखते हैं मीडिया कवरेज को और आपको क्या लगता है कि जो इस बार मीडिया में खासकर भारत पाकिस्तान के रिश्तों की थोड़ी सी एक अलग तस्वीर जो जो लड़ाई भिड़ाई से अलग की थी कि भाई ठीक है ये बहुत बुरा हुआ लेकिन संवाद का सिलसिला जो शुरू हुआ है वो रुकना नहीं चाहिए, ये जो एक आवाज़ आई है कैसे आप देखते हैं?
<coughs> मैं समझता हूँ ये बड़ी <coughs> एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है और आ, मेरे हिसाब से अगर नॉर्मल कोई इंसिडेंट होता तो इसको बहुत उछाला जाता। इस टाइम पे, इस समय रिस्ट्रेंट काफ़ी दिखाया गया है। खासकर जो रिटन रिटन मीडिया है, उन्होंने बहुत अच्छे अच्छी तरह से इसको अप्रोच किया है और आ, मैं समझता हूँ कि उनको समय मिल जाता है सोच विचार करके तोल के सब चीज़ें लिखने का। जबकि ऑडियो विजुअल जो है, टेलीविज़न चैनल्स जो हैं, उनको स्पॉन्टेनियसली खबर मिलती है और उनको समय नहीं मिलता उसका थोड़ा एनालिसिस करने का, उसके ऊपर गंभीरता से डेप्थ में सोच के तब देने का। और आजकल एक और ये ब्रेकिंग न्यूज़ का जो बड़ा चला हुआ है, एक चैनल दूसरे चैनल के आ, को कहना मांगता है कि हमने आपसे पहले ये खबर सारे देश को बताई, हाँ आपने, तो उसमें क्या होता है कि किसी भी सोर्स से उनको कोई भी खबर मिले, चाहे उन्होंने ओवर here किया हो पंजाब पुलिस का या एयरफोर्स के किसी का, तो खट करके वो अपने चैनल पे दिखा देते हैं।
हाँ, हमने दो बज बारह बज के बत्तीस मिनट दिखाई, हमने बारह चौंतीस में दिखाई।
कर्नल थापर, एक बड़ी महत्वपूर्ण बात आ, मनोज जोशी ने कही, मैं मैं उस पर चूंकि आप जोड़ सकते हैं दोनों को, कि आमतौर पे इंडियन टेलीविज़न में अंग्रेजी हो या हिंदी हो, डिस्कशंस जब होते हैं तो चाहे डिफेंस के मामले हों या ऑपरेशंस के मामले हों डिफरेंट प्लेसेस पे, कई बार स्टूडियो में ऐसे सेना के नाम पर ऐसे लोगों को बैठाया जाता है, रिटायर्ड फौजियों को, जो ऐसा लगता है कि स्टूडियो से बुलेट चलाना शुरू कर देंगे, वहीं से मिसाइल दागना शुरू कर देंगे।
इस इस एक नहीं, बिल्कुल ठीक है, वो सही नहीं है मेरे हिसाब
मेरा ये कहना है कि सेना की क्या आपको लगता है कि इमेज ये खराब जाती है, क्योंकि भारतीय सेना में बहुत समझदार, बहुत संतुलित और बहुत ही शार्प लोगों की कमी नहीं है।
से, खराब होती है।
आपकी क्या राय है?
नहीं, बिल्कुल मेरी आपसे पूरी तरह से सहमत हूँ मैं। और आ, मैं समझता हूँ कि जो जोशी साहब ने कहा कि ये सेंसेशनलाइजेशन के लिए, एक ड्रामा करने के लिए इस तरह के लोगों को लाया जाता है। अब कर्नल साहब हैं या ब्रिगेडियर साहब हैं या मेजर जनरल साहब हैं, उनको जो जिस इशू के ऊपर लाया जाता है उसके वो शायद विशेषज्ञ हो ही ना। जैसे कि अभी पठानकोट के अंदर प्योरली इन्फेंट्री ऑपरेशन है, लेकिन नेवी
लेकिन नेवी के लोगों को बैठा रखा गया था।
नेवी के लोग बैठे हुए।
के विशेषज्ञ आए, तो अब वो क्या बात करेंगे?
मैंने नेवी के कई अफसरों को देखा बैठे हुए।
और कोई है, कोई पंजाब
नहीं, डिप्लोमेट्स भी ऐसे बुला लेते हैं जिन्होंने कभी
जी जी
डिप्लोमेट जैसे।
हैंडल नहीं किया Pakistan को।
तो मैं ए, मेरा मतलब है कि इसका जो जो भी इसका इफेक्ट मीडिया के ऊपर पड़ता है, जो न्यूज़ वहाँ से आती है, जो इनके रिपोर्टर्स आगे हैं वहाँ से क्या न्यूज़ भेजते हैं, उसका क्या प्रोजेक्शन होती है और उसका क्या इम्पैक्ट होता है पूरी आम पब्लिक के ऊपर, वो नहीं सोचा जाता।
जी। कर्नल थापर, हम फिर आपसे बात करेंगे। अभी एक छोटा अंतराल लेते हैं और आपने बहुत महत्वपूर्ण बात कही है कि कई बार Army के एक्सपर्ट या Army से रिटायर्ड अफसरों को विशेषज्ञ के रूप में जब बैठाया जाता है स्टूडियो में, तो जिस विषय के वो बिल्कुल जानकार नहीं है उन पर भी उनकी विशेषज्ञता वहाँ पर दर्शाई जाती है, पूछे जाते हैं सवाल, और इस तरह स्टूडियो की बहसों में ही नहीं, देश की जनता के सामने जो चित्र जाता है, जो बात जाती है, वो अधकचरी होती है या गलत होती है या बहुत समझ बढ़ाने वाली नहीं होती है। ये बहुत महत्वपूर्ण पहलू है। अंतराल के बाद जब हम लौटेंगे तो इस पहलू को भी अपनी चर्चा में शामिल करेंगे। एक अंतराल। Media Manthan में आपको आपका एक बार फिर स्वागत है। इस चर्चा में आज की हम चर्चा कर रहे हैं पठानकोट का मीडिया कवरेज कैसा हुआ। हम कोशिश कर रहे हैं कि हम केवल इंडियन मीडिया का ही नहीं बल्कि पाकिस्तानी मीडिया में कवरेज कैसा हुआ उसका भी आपको व्यू दें। इम्तियाज़ साहब, हम फिर आपसे एक बार जानना चाहेंगे कि जो हमने देखा है अतीत में भी कि कई बार वहाँ के जो शासक, वहाँ की सरकारें रही हैं, वहाँ के जो सेनानायक रहे हैं, जो Army रही है, अफसर रहे हैं, वो हमेशा डिनाइल के मुद्रा में रहे। Terrorist अटैक जब भारत पे हुआ, खासकर मुंबई के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन वहाँ के अंग्रेजी प्रेस ने, टेलीविज़न ने भी कई बार इनिशिएटिव लिया और उन्होंने सच को सामने लाया।
इस बार Pakistan में वहाँ की हुकूमत हो चाहे बड़े अफसरान हो, वो भी डिनाई करने के मुद्रा मुद्रा में कभी नहीं दिखे। एक बार ऐसा लग रहा है कि एक चेंज है। ये जो चेंज है, मैं समझना चाहता हूं कि आप कैसे उसको देखते हैं, ये चेंज कैसे आया है? क्या ये इनिशिएटिव केवल है या जो चेंजिंग जियोपॉलिटिक्स है इस पूरे एरिया की और वेस्ट एशिया को लेकर जो पूरी दुनिया में परिवर्तन है, क्या उसका भी कोई असर है?
देखिए, बड़ी खुशी की बात है कि आपको भी दिल्ली में बैठ के ये लग रहा है कि Pakistan में कोई चेंज आ रही है। उसमें देखिए, अब तक होता ये रहा कि चाहे भारत है, चाहे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, वो सब Pakistan को, Pakistan की सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट को ऐसे ट्रीट करते रहे हैं जैसे ये एस्टैब्लिशमेंट एक रोबोट है, ऑलरेडी प्रोग्राम्ड है और इसमें आस आस पास के हालात से ये मुतासर नहीं हो सकता और ये जो कुछ इसमें प्रोग्राम हो चुके हैं उसके मुताबिक चल रहे हैं। आपसे कुछ देर पहले आपके लोग कह रहे थे कि आप कंपैरिजन कर रहे थे डेमोक्रेसी का कि India से ज़्यादा शोर शराबा नहीं हुआ क्योंकि ये एक बड़ी डेवलप डेमोक्रेसी है। मेरा ख्याल है Pakistan भी उतनी डेवलप डेमोक्रेसी है, इसमें हमें इस तरह की इस बहस में नहीं जाना चाहिए। जिस तरह के आपके यहाँ वो आप, आपके पहले एक हमारे आपके पैनलिस्ट कह रहे थे कि फौजी दिखाते हैं मूंछ, बड़ी बड़ी मूंछों वाले, हमारे यहाँ भी इसी तरह है, कई ऐसे फौजी हैं बड़ी मूंछों वाले आके बैठते हैं, बड़ी तीखी तीखी बातें करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ बड़े अच्छे लोग भी हैं, हमारे जैसे लोग भी हैं जो कि एक रैशनलाइज डिस्कोर्स करने की कोशिश करते हैं। तो उसमें अगर आप गौर कीजिए तो पिछले सात आठ वर्षों में Pakistan में एक नए एहसास ने जन्म लिया है और वो एहसास यही है कि आप जो कोल्ड वॉर मेंटालिटी थी, कोल्ड वॉर की पॉलिसीज थी, वो अब आगे नहीं चल सकेंगी। और बहुत अच्छी बात है कि अभी खासतौर पर जो श्री मोदी ने जिस तरह यहाँ पे आके एक इनिशिएटिव लिया और उसकी रिसिप्रोसिटी में बार बार Pakistan की Army के चीफ ने भी कहा और Pakistan के प्रधानमंत्री ने भी कहा कि यहाँ पे आप जो भी अगर India के खिलाफ कोई ग्रुप पाया गया एक्ट करते हुए तो उसको भरपूर सजा दी जाएगी। तो अब बड़ी अच्छी बात है, इस बात को आगे लेके मेरा ख्याल है मीडिया को भी चलना चाहिए, दोनों सरकारों को भी चलना चाहिए, इंटेलिजेंस शेयरिंग करनी चाहिए और उसकी बुनियाद पे अगर कोई ऐसा ग्रुप या कोई इंडिविजुअल यहाँ पाया जाता है Pakistan के अंदर जिस जो Pathankot में मुलविस था, तो उसको मेरा ख्याल है बिल्कुल सजा मिलनी चाहिए और सब इस बात पे सहमत हैं।
सर बिल्कुल, सर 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 बिल्कुल अंत में एक बिल्कुल संक्षेप में आपका जवाब चाहूँगा कि इस बार जो भारत सरकार ने Pakistan को Pathankot आतंकी हमले के बारे में ब्यौरा भेजा है, सारे डिटेल्स दिए हैं, हम क्या ये माने कि पाकिस्तानी मीडिया भी वहाँ की सरकार, हुकूमत, ISI से लेकर सभी जो एजेंसीज हैं उन पर एक दबाव बना बनाएगा कि हर हालत में आतंकियों के खिलाफ कार्रवाई हो, चाहे वो आतंकी कहीं के हों, किसी भी तरह से हों और कोई भी उनको प्रोटेक्ट कर रहा हो?
देखिए, मीडिया कोई किसी भी एजेंसी को भी, किसी भी सरकार को अपने जो एक्ट्स हैं, एक्शंस हैं, वो वो कोई बदलने पे मजबूर नहीं कर सकता, प्रेशर ज़रूर डाल सकता है। और मेरा ख्याल है कि Pakistan की सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट, ISI और Pakistan की सरकार कई वर्षों से अब मुसलसल दबाव में है और ये उसी दबाव का नतीजा है कि चाहे Pakistan की Army के चीफ हों या Pakistan के प्राइम मिनिस्टर हों, वो सब बार बार यही कहे जा रहे हैं कि आप हमें सबूत दें और हम ज़रूर उसका हिसाब लेंगे।
जी।
क्योंकि उसमें यह भी समझना चाहिए कि इस वक्त जिस तरह चीन Pakistan की दोस्ती आगे बढ़ रही है, ये एक बहुत बड़ा मॉडरेटिंग फैक्टर है Pakistan की पॉलिसी पे।
सबूतों लेकिन लेकिन सबूतों पर पहले कार्रवाई नहीं होती रही है, इसका इतिहास है सर।
सॉरी, मैं नहीं सुन पाया आपकी बात।
सबूतों पर पहले कार्रवाई नहीं होती रही है Pakistan की तरफ से, इसका इतिहास है।
वो देखिए, अब जो नहीं होती रही है, मेरा ख्याल है उसको अभी भूलना चाहिए, हमें आगे की तरफ देखना चाहिए, वरना तो बात मेरी फंसी रहेगी अगर बार बार अब इतिहास में जाते रहेंगे।
जी, thank you sir, thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया साहब। हम फिर आपसे बातचीत करेंगे भविष्य में। प्रभु चावला, आपने Pakistan के एक बहुत ही वरिष्ठ पत्रकार जो लेखक भी हैं उनकी बात आपने सुनी। आ, हम आपसे समझना चाहते हैं कि ये जो शिफ्ट आपको दिखाई देता है दोनों देशों के हुक्मरानों के तौर तरीकों में, इसका क्या रिफ्लेक्शन हम माने कि भारतीय मीडिया में आ, आ, एक एक कंसिस्टेंटली इसका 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 एक रिफ्लेक्शन आपको लगता है कि जाहिर होगा बाद में?
ये मीडिया की फिर वही बात आप डिस्कशन कर रहे हैं कि मीडिया जो है रिस्ट्रेंड है, एक तो कवरेज की एक है न्यूज़ के पॉइंट ऑफ व्यू। मैं एज एन एडिटर सोचूंगा कि मैंने न्यूज़ क्या कवरेज की और व्यूज़ क्या दिए, तो आप दोनों को मिक्स करने की कोशिश कर रहे हैं।
जी,
क्योंकि जिस मीडिया ने कहा है कि डायलॉग कंटिन्यू करना चाहिए वो पहले भी यही कहते, बॉम्बे अटैक हो गया था उसके बाद भी कहते थे कि हमें डायलॉग करना चाहिए। तो वो जो मीडिया का कलर है, नहीं बड़ा सेक्शन वही अब नहीं नहीं टेलीविज़न
लेकिन एक बड़ा सेक्शन मीडिया का है, खासकर भारतीय भाषाओं का मीडिया, टेलीविजन का मीडिया, जो कहता है कि हर हालत में रौंद डालो, मार डालो, ये इस तरह की आवाजें आती हैं।
नहीं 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 कहते वो वो जो है ना उनकी जो पहले मेरे को अभी तक ये नहीं समझ आया कि कौन चेंज हुआ है जिनकी आप बात कर रहे हैं। जैसे मेरा व्यू है कि डायलॉग नहीं होना चाहिए जैसी सिचुएशन है, मैं चेंज होता ही नहीं, क्योंकि जो हुआ है मेरे पहले जब मोदी साहब गए थे तब भी मेरे को लगता था कि नहीं होना चाहिए था, कि नहीं जाना चाहिए था उनको, क्योंकि हमारी कंडीशन क्या रही है पिछले दस सालों में, जब वाजपेयी जी ने या मोदी जी ने चुनाव से पहले कहा था कि वहाँ पर Terrorist कैंप हैं, क्या वो बदल गई है सिचुएशन?
जी।
तो कंसिस्टेंसी कहीं ना कहीं हो सकता है कि अपनी मेरी राय गलत हो, मेरी सोचने का तरीका गलत हो, परंतु जो आप कह रहे हैं कि इस इंसिडेंट के बाद मीडिया का रुख बदला है, वो इसलिए बदला है कि खबर देने की लीकेज की संभावनाएं कम हो गई थी, और दूसरा है कि लोग डायलॉग चाहते हैं, ये बात दोनों देशों के लोग डायलॉग चाहते हैं, तो वहाँ पर उस तरफ Army के वहाँ ISI का एग्जिस्टेंस जो है, भारत की वहाँ की जो सारी पॉलिटिक्स है भारत की दुश्मनी के ऊपर चलती है, भारत के साथ दोस्ती के लिए नहीं चलती, जबकि हमारे यहाँ दोस्ती के लिए चलती है राजनीति।
जी जी जी, अवाम में है, क्योंकि लोग लोग आजिज आ चुके हैं। जी जी सर, आप कैसे समझते हैं थापर साहब, क्या ये जो जो स्थितियां बनी हैं एक बड़े आ, आ, बड़े लंबे सिलसिले के बाद इतना बड़ा आतंकवादी हमला हुआ, लेकिन फिर भी जो प्रभु भी मान रहे हैं, इसके बावजूद कि बहुत सारे व्यू उनके अलग हैं कि रिस्ट्रेंड एक मीडिया में दिखा है, अंग्रेजी मीडिया में खासकर, प्रिंट में खासकर। क्या आपको लगता है कि ये प्रक्रिया आगे बढ़ेगी और क्या होना चाहिए आपके हिसाब से, और क्या मीडिया इसको आ, आ, संजीदा से संजीदगी के साथ जाहिर करेगा?
मैं समझता हूँ ये प्रक्रिया हाँ करेगा, ज़रूर करेगा, क्योंकि मैं समझता हूँ कि मीडिया में कुछ हद तक, जैसे आप सब वरिष्ठ जर्नलिस्ट हैं, आपने अपने विचार प्रकट कर दिए, ये भी उन उन तक पहुंचेगा जो लोग इस तरह से कंडक्ट नहीं करते।
जी।
मैं आपको बताना चाहता हूँ, कुछ तो मीडिया हाउसेस की बड़ी कमी कमज़ोरी है कि जैसे अभी आप हैं, आपके सफ़ेद बाल हैं, पूरी ज़िंदगी का आपको एक्सपीरियंस है, आपको पता है कि किस तरह की प्रोजेक्शन इस प्रोग्राम से जानी चाहिए। कभी-कभी बहुत छोटे-छोटे यंग गर्ल्स होती हैं और वो ऐसी भड़काई भड़काने की बातें करती हैं और उनके साथ अगर गेस्ट भी आ जाएं तो वो भी इसी तरह से करते हैं, तो वो बात फिर गलत रास्ते पे चली जाती है।
इनएक्सपीरियंस
जी।
दूसरी बड़ी बात मैं कहना चाहता हूँ कि जैसे कारगिल के बाद एक मीडिया सेल खोला गया था और वो सेंट्रली सबको खबर देता था,
जी जी।
यहाँ ब्रीफिंग होती थी।
यहाँ पे नहीं हुआ वैसे, अगर उसका बुरा असर पड़ा।
नहीं हुआ, उसका उसका एक बुरा असर पड़ा, इससे भारत का पक्ष भी कमजोर होता है।
हाँ जी।
सर हमारा समय खत्म हो रहा है। मनोज, हम एक चीज़ बिल्कुल अंत में समझना चाहेंगे कि आ, इस इस पूरे आतंकी हमले के बाद जो स्थितियां थीं उसमें मीडिया और शासन दोनों के बीच में सभी मानते हैं एक कम्युनिकेशन का गैप जरूर था। ब्रीफिंग न होने से एक तरी, तौर तरीके जो ब्रीफिंग के अपनाए गए वो भी बहुत स्टैंडर्ड नहीं थे। तो इसका क्या भारत के हितों या भारत की जो अंतर्राष्ट्रीय जो इसके हित हैं, diplomacy में खासकर एक बड़ी बात होती है सूचना सही जाना, क्या उस पर भी असर पड़ा है और आगे इसको कैसे रोका जाए, आपको क्या लगता है?
देखिए, ऐसा है, एक तरफ से आप देखेंगे मोदी सरकार ने, मोदी सरकार की जो मीडिया स्ट्रेटजी है, उनके पास कोई मीडिया एडवाइज़र नहीं है, उन्होंने पूरा केंद्रित रखा है अपने पास। अच्छा, तो वहाँ पे संवाद की जो कमी है वो ऊपर से नज़र आ रही है कि जो स्टाइल है, स्टाइल ये है कि हम ट्वीट कर देते हैं, खबर आपको मिल जाती है, फिर आपको क्या आपत्ति है।
जी।
पर सवाल मीडिया जो है, मीडिया ऐसे नहीं चलता है। मीडिया तो अपने सवाल सामने, कोई भी मीडिया मतलब अपने सवाल भी तो पूछेगा ना, उसके जवाब चाहेगा, तो वो वो जो है, जो संवाद होता है, जो एक्सचेंज होता है, वो वहाँ पे नहीं रह जाता है।
क्वेरी भी बिल्कुल
तो ये एक वन वे स्ट्रेटजी है कि जो खबर को आप स्पिन देना चाहें वही खबर सामने डाली जाती है।
जी। जी।
तो आप जो है, आपकी जो पूरा इरादा है वो ये है कि केवल पॉजिटिव कवरेज मिले, नेगेटिव कवरेज नहीं आनी चाहिए। और नेगेटिव कवरेज आ जाती है अगर लोग उल्टे सीधे सवाल पूछते हैं उनके हिसाब से।
जी। मनोज, बहुत बहुत धन्यवाद। हम और बात कर सकते थे लेकिन हमारे पास समय नहीं है। आ, लेकिन आप तीनों लोगों ने और पाकिस्तान से इम्तियाज़ गुल साहब ने बहुत महत्वपूर्ण बातें कही हैं। हम हो सकता है कुछ मुद्दों पर अलग अलग राय रखते हों, लेकिन एक बात बिल्कुल साफ है कि भारत और पाकिस्तान के रिश्तों की जटिलता तब तक लगातार बढ़ती रहेगी, पेचीदगियां तब तक लगातार बढ़ती रहेंगी जब तक हुक्मरानों के स्तर पर सोच नहीं बदलती। और जो बदलती नज़र अब आ रही है वो दिखा भी इस बार, और साथ साथ उसके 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 बिल्कुल समानांतर मीडिया, लेखन, कल्चर, सिनेमा, हर क्षेत्र में समाज के जब तक सोच का बदलाव नहीं होता है, जब तक दिशा नहीं बदलती है, और ये बहुत ज़रूरी है। आतंकी हमले, रिश्तों की कड़वाहट तभी खत्म होंगे। पाकिस्तान स्वयं आतंक से जूझ रहा है, वह स्वयं विक्टिम है। जो जो जिस तरह उसने शह दी है उस तरह से वह विक्टिम भी बना है। मुझे लगता है एक दौर आ गया है जब चीज़ों को समझने की ज़रूरत है और मीडिया इसमें बहुत बड़ा रोल अदा कर सकता है। इन शब्दों के साथ आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिए राज्यसभा टेलीविज़न।